हेलो एवरीवन वेलकम अगेन टू लंडरे देतीमन तो लास्ट वीडियो में हमने राजिस्थान के संतों में 28 कुश्चन कम्प्रीट कर लिये थे अब हम करेंगे कुश्चन 29 से इंपोर्टेंट है यह आपके लिए आप लोग पहले भी कर चुके हैं जब हमने RBSC की 6 से लेकर 10 तक की हिस्ट्री जो है वो कम्प्रीट की थी ठीक है तो एक तरीके की रिवीजन ही होगी चैप्टल जो है वो भी मैंने आपको डिटेल में पढ़ा दिया है उसके बाद ही यह कोशन जो है वो आप लोग लगाईएगा स्टार्टिंग से एंड तक वीडियो जो है वो बहुत अच्छे से देखना है आपके एक्जाम के लिए है ठीक है तो चलिए आज कर स्टार्ट करते हैं वीडियो कोशन 29 निरंजनी संपरदाय के संस्थापक कौन है निरंजनी संप निरंजनी संपरदाय के संस्थापक माने जाते हैं नेक्स्ट है संत हरीदास का मूल नाम क्या था ठीक है यह कुशन जो है वो आपके एक्जाम में आ सकता है संत हरीदास का मूल नाम क्या था तो आंसर है हरी सिंग सांखला हरी सिंग सांखला जो है वह संत हरीदास का मूल न 31 question है किस संपरदाय को परमात्मा को अलग निरंजन या हरी निरंजन कहा जाता है किस संपरदाय ने कहा है कि परमात्मा अलग निरंजन और हरी निरंजन है तो ये निरंजनी संपरदाय को कहा जाता है संत हरीदास जी के विचार किस ग्रंथ में संकलित हैं, निरंजनी संप्रदाई के संस्थापक माने जाते हैं, इनके ग्रंथ राजप्रकास और हरीपुर्स, इसमें इनके क्या हैं, विचार हैं ठीके राजिस्थान का कबीर किसे कहा जाता है तो संत दादू दयाल को राजिस्थान का कबीर कहा जाता है संत दादू दयाल का जन्मक कहा हुआ था तो यह कोशन जो है वो आप लोग पहले भी कर चुके हो 6 से 10 तक की जब हिस्ट्री का आपने लोगों ने की थी तो यहां आपकी एक तरीके की रिवीजन ही चल रही है संत दादु दयाल का जन्म जो है वो कहा हुआ था? गुजरात एहमदाबाद में 1544 इस्वी में दादु दयाल ने सिक्षा किस से ली थी? दादु दयाल ने दीक्षा जो है वह किस से ली थी? तो इन्होंने बुड नामक संत से ली थी, ठीक है? जिन्हें व्रद्दानंद भी कहते हैं नेक्स्ट है 36 कुशन दादु दयाल पतेपुर सीक्री की यात्रा कब और क्यों की? दादु दयाल ने पतेपुर सीक्री की यात्रा कब की और क्यों की? तो इन्होंने 1585 इस्वी में मुगल समराट अकुबर से भेट करने के लिए पतिपूर सीकरी की यातरा की दादू दयाल की मृत्यू कहा हुई थी इनका जन्म एहमदाबाद में हुआ था और मृत्यू जो है वो नरायना में हुई थी 1630 में दादू दयाल की मृत्यू 1630 में फोलेरा के पास ग्राम नरायना में हुई थी नेक्स्ट है 38 कुश्चन दादू दयाल के उपदेश किस ग्रंथ में मिलते हैं दादू दयाल के उपदेश किस ग्रंथ में मिलते हैं तो इनकी उबदेश दादू जी की वानी तथा दादू रा दुहा इन दोनों ग्रंतों में मिलते हैं ठीके तो देखिए यह पूरी डेटेल जो है वो हम लोग कर चुके हैं तो मैं बार-बार एक्स्प्लेइन नहीं करूंगी यदि आपने 6 से 10 तकी RBSC की बुक नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा वहाँ पर एकदम डेटेल में मैंने आपको सारी चीज़ें करवा रखी हैं फिर भी मैं यहाँ पर एक भी कुश्चन जो है वो नहीं चोड़ती हूँ ताकी आप लोगों की दुबारा से रिवीजन हो सके दादू दयाल के से प्रमुक है तो इनके सभी के ही नाम याद रखने हैं गरीब दास, मिस्किन दास, सुन्दर दास, बखना जी, रज्यब और माधो दास राजिस्थान की राधा किसे कहा जाता है तो राजिस्थान के कबीर किसे कहा गया संत दादु दयाल को वहीं राजिस्थान की राधा जो है वहें मीरा भाई को कहा जाता है नेक्स्ट है मीरा भाई का जन्म कहां हुआ था तो इंपोर्टेंट है कि हिनका जन्म जो है वह है 1498 इस्वी में गाउं-कुड की जो पाली में है वहां हुआ था मेरता के राठोड राव दूदा के पुत्र रतन सिंग की ये पुत्री थी तो इनके पिता का नाम रतन सिंग, दादा का नाम, राओदुदा, ये भी आपसे एक्जाम में पूछा जा सकता है. मीरा भाई के पती का क्या नाम था? तो लास्ट येर आप लोगोंने एक्जाम दिया था, आपको पता है ये कोशन आपके एक्जाम में पूछा गया था, आंसर था भोज राज, जो कि राणा सांगा के बड़े बेटे थे मीरा भाई को कौन मारना चाता था इनकी पत्ती की मृत्यू के बाद तो इन हैं मीरा के जो देवर थे राना विक्रमा दित्या इन्होंने इनको जहर देने की भी कोशिश की थी तो हम लोगों ने इस टोरी जो है वो चैप्टर में ही पड़ी हुई है तो दो-तीन बार मैंने इन चीजों को आप लोगों को पढ़ा दिया है क्रिश्ण भक्ती का विचार मेरा को किस से प्राप्त हुआ था तो आपकी RBSC की बुक में दिया है कि मीरा की दादी इनसे कृष्ण भक्ती का विचार प्राप्त हुआ था अगला है 45 question मीरा अपने अंतिम समय में कहां रही थी तो यह गुजरात में द्वारिका के डाकोर इस्थित रण छोड मंदिर में रही थी next है 46 question तो राजिस्तान की राधा जो है वह है मीरा बाई को कहा जाता है तो राजिस्थान की जो दूसरी मीरा है वह किसे कहा जाता है संत राना बाई को चीक है संत राना बाई को राजिस्थान की दूसरी मीरा कहते हैं संत राना बाई ने अपना गुरू किसे बनाया था इन्होंने अपना गुरू चतुरदास को बनाया था संत राना भाई की गुरू का नाम है संत चतुरदास संत माउजी का जन्म कहां हुआ था? संत माउजी का जन्म कहां हुआ था? इनका जन्म 1714 ईसवी में सामला गाउं में हुआ था 49. संत माउजी ने किस संपरदाय की इस्थापना की थी? संत माउजी ने किस संपरदाय की स्थापना की थी, तो इन्हों ने की थी निस्कलंग संपरदाय की स्थापना, संत माउजी द्वारा निस्कलंग संपरदाय की स्थापना की गई थी Q50 है वेनिश्य और नामक धाम की स्थापना किस संत ने की थी तो संत माओ जी ने ही वेनिश्य और नामक धाम की स्थापना की थी 52. संत माउजी को उनकी अन्वियाई किसका अवतार मानते हैं 53. संत माउजी को उनकी अन्वियाई किस जिले में सरवादिक है तो संत माउजी को उनकी अन्वियाई जो है वह भूंगरपूर जिले में सरवादिक है इनका मेला जो है वह कहां लगता है तो ये वैनिश्योर धाम माग सुकल पूर्णिमा सोम जाखम और माही नदियों के त्रवेणी संगम पर बांस वाड़ा और डुंगरपूर की सीमा पर पड़ता है तो वहाँ पर इनका मेला जो है वह लगता है और डुंगरपूर के जो निवासी हैं वो इनकी सरवादिक पूजा करते हैं। राम चरण जी का मूल नाम क्या था? एक कमेंट आया था, जिसमें ये कहा गया था, कि इन कुश्यन को आप एक्स्प्लीन करा करिये, तो एक्स्प्लीन करने की जरूत नहीं है, क्योंकि RBSC की जब हमने बुक की थी, वहाँ पर बहुत सारी डिटेल में हमने कुश्यन आंसर किये थे, यहाँ पर भी कर रहे हैं, हम ने चैप्टर भी पढ़ लिया है, इससे ज़्यादा एक्स्प्लीन और क्या हो सकता है, तो यदि किसी ने भी नहीं देखा है, तो RBSC की 6 से 10 तक की complete हिस्ट्री जो है, पहले वो देखिए, उसके बाद आप राजिस्थान की हिस्ट्री में कुश्यन आंसर को करिए, ठीक है रामकिसन जी ने दीक्षा किस से ली थी? तो रामकिसन जी ने दीक्षा जो है, वह है महाराज क्रपा रामजी से ली थी, जो कि मेवार की दांत्रणा गाउं में है, मूर्ती पूजन से परिशान होकर रामचरण जी कहां चले गए थे? रामचरण जी के रहने के लिए सहपुरा में चत्री का निर्मान किसने करवाया था? तो सहपुरा नरेश रण सिंग ने सहपुरा में ही चत्री का निर्मान करवाया था रामचरण जी के रहने के लिए. रामचरण जी का निधन कहां हुआ था? इनका निधन शाहपुरा में ही हुआ था 1798 इस्वी में नेक्स्ट देखिए रामचरण जी के उपदेज किस गरंथ में संकलित है? रामचरण जी के उपदेज जो है वह अड़ भेवारी नामक गरंथ में संकलित है नेक्स्ट है 62 कुश्यन रामिस ने ही संप्रदाई की इस्थापना किस ने की थी? रामिस ने ही संप्रदाई की इस्थापना जो है वह है रामचरण जीने ही की थी रामिस ने ही संप्रदाई की इस्थापना रामिस ने ही संप्रदाई की चार प्रदान साखाएं कहा है? सिंग्थल, खेडापा इन चार जगहें पर हैं सहापुरा, रेण, सिंग्थल और खेडापा इसकी ट्रिक जो है वो मैंने आप लोगों को पहले भी बताई थी जब हमने RBSC की 6 से 10 तक की बुक की थी ठीक है कि इनको कैसे याद रखा जा सकता है आप लोग वो वीडियो जो है वो जरूर देखिएगा तो रामस नहीं संप्रदाई की चार प्रधान साखा हैं सहापुरा, रेण, सिंग्थल और खेडापा इन साखाओं के प्रवर्तकों के क्या नाम है तो देखिए शाहपुरा इस साखा के प्रवर्तक तो रामचरण जी हैं, रेन के दर्याव जी हैं, सिंगतल की हरीदास जी हैं और खेडापा के रामदास जी फूल डोल महोतसब किस संप्रदाई की विशेषता है, तो यह रामचरण नहीं संप्रदाई की विशेषता है फूल डोल महोतसब राम इसने ही संप्रदाई की विशेषता है, तो हमारा यह जो चैप्टर है, यह कंप्लीट होता है, जिसमें हमने प्रमुक संत जो हैं, वो कंप्लीट कर लिये हैं, राजिस्थान के, नेक्स चैप्टर जो है, वो हम नेक्स वीडियो में करेंगे, मिलते ह नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के साथ थेंक यू